Hello friends, this is Saurabh, welcome to exploringstudy. आज हम लोग डिस्कस करेंगे deled second semester व fourth semester के लिए most important topic bilingual method. दोस्तों, इस टॉपिक को हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ इसकी merits व demerits को भी जानेंगे। इसके अलावा दोस्तों, सेमेस्टर एग्जाम में इस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस अभी तक पूछे गए हैं उन सभी को हम लोगों ने इस वीडियो में इंक्लूड किया है, इसलिए दोस्तों वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। और हाँ दोस्तों, इससे पहले हम लोगों ने grammar translation method, direct method व डॉक्टर वेस्ट न्यू method को भी डिस्कस किया है। अगर आपने वो वीडियो ना देखा हो तो वीडियो देख लीजिएगा, क्योंकि ये सारे topics exam point of view से काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हैं। एग्जाम में इन सभी टॉपिक से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, bilingual method की टीचिंग यूनिट होती है सेंटेंस। दोस्तों, bilingual method को इन्वेंट किया है प्रोफेसर सीजे डॉसन ने। दोस्तों, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। अगला पॉइंट है दोस्तों, this method is combination of direct method and grammar translation method. दोस्तों, bilingual method जो है डायरेक्ट method और ग्रामर ट्रांसलेशन method का कॉम्बिनेशन है। अगला पॉइंट है दोस्तों, in this method two languages are used, mother tongue and target language. दोस्तों, इस method में दो लैंग्वेज को यूज किया जाता है, मदर टंग यानी मातृभाषा को और टारगेट लैंग्वेज यानी जो भाषा हम लोगों को सीखनी है। अगला पॉइंट है दोस्तों, help of mother tongue is also taken here along with target language. दोस्तों, इसमें जो है मातृभाषा का प्रयोग किया जा सकता है, but only teacher use it when required, student can not. लेकिन मातृभाषा का प्रयोग केवल और केवल अध्यापक ही प्रयोग कर सकता है, स्टूडेंट बिल्कुल भी प्रयोग नहीं कर सकता। और अगला पॉइंट है दोस्तों, with the help of mother tongue teacher clarify the doubts of student. दोस्तों, टीचर जो है मातृभाषा का प्रयोग करके स्टूडेंट के सारे डाउट्स को क्लियर करेगा। दोस्तों, इन सारे पॉइंट की मेन समरी ये है कि इस method में दो लैंग्वेज यूज की जाती हैं, मदर टंग और टारगेट लैंग्वेज यानी मातृभाषा और टारगेट लैंग्वेज यानी जो लैंग्वेज हम लोगों को सीखनी है। और दोस्तों, मदर टंग का यूज स्टूडेंट बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं, टीचर तभी करेगा जब स्टूडेंट को कोई डाउट होगा और टीचर जो है उनको मदर टंग में समझाएगा, उनके डाउट्स को क्लियर करेगा। अगला पॉइंट है दोस्तों, सैंडविच टेक्निक। दोस्तों, इस method को सैंडविच टेक्निक भी कहते हैं क्योंकि दोस्तों इस method में टारगेट लैंग्वेज के बीच-बीच में मदर टंग का यूज होता है। आइए दोस्तों, अब हम लोग डिस्कस करते हैं इस method की merits को। दोस्तों, पहला पॉइंट है एक्यूरेसी। दोस्तों, ये method सबसे ज्यादा एक्यूरेट और इफेक्टिव है क्योंकि ये method दो method का कॉम्बिनेशन है, ग्रामर ट्रांसलेशन method और डायरेक्ट method का। अगला पॉइंट है दोस्तों, टाइम सेविंग एंड इकोनॉमिकल। दोस्तों, ये method जो है समय की बचत भी करता है, इसके साथ ही साथ इकोनॉमिकल यानी पैसों की भी बचत करता है।
अगला पॉइंट है दोस्तों फोकस ऑन स्पीच प्रैक्टिस। दोस्तों ये जो method है ये कम्युनिकेशन पर भी फोकस करता है, यानी स्पीच पर भी फोकस करता है। अगला पॉइंट है दोस्तों audio visual are not compulsory. दोस्तों इस method का प्रयोग करते समय ऐसा जरूरी नहीं है कि हम लोग श्रव्य और दृश्य सामग्रियों का भी प्रयोग करें, इनका प्रयोग करना कंपलसरी बिल्कुल भी नहीं है। अगला पॉइंट है दोस्तों trained teacher are not required. दोस्तों इस method को अपनाने के लिए, एग्जीक्यूट करने के लिए ट्रेंड टीचर की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। आइए दोस्तों अब हम लोग देखते हैं इस method की demerits को। पहला पॉइंट है this is in experimental stage. दोस्तों ये जो method है ये एक्सपेरिमेंटल स्टेज में है, यानी इस पर अभी भी काम होना बाकी है। ये method जो है फाइनल आउटपुट नहीं है। अगला पॉइंट है दोस्तों स्टूडेंट्स आर पैसिव लर्नर्स। दोस्तों इस method में छात्र जो है निष्क्रिय रहते हैं, यानी उनकी सक्रिय भागीदारी नहीं रहती है। अगला पॉइंट है दोस्तों लैंग्वेज मिक्स प्रॉब्लम। दोस्तों चूंकि ये method सैंडविच टेक्निक पे बेस्ड है, इसलिए टारगेट लैंग्वेज के बीच में मदर लैंग्वेज आ ही जाती है। दोस्तों देखिए एक एग्जांपल है, Ram is going to market. अब देखिए दोस्तों ये पूरा सेंटेंस english में है। अगर इसमें हम लोग दो भाषाओं यानी मदर टंग का यूज करेंगे तो देखिए कैसा हो जाएगा। राम इज गोइंग को अगर मान लो hindi में कर दें तो राम जा रहा है मार्केट, राम जा रहा है मार्केट। क्या ये सेंटेंस सही लग रहा है पढ़ने में? बिल्कुल नहीं दोस्तों। इसीलिए दोस्तों इसमें लैंग्वेज मिक्स प्रॉब्लम हो जाती है। अगला पॉइंट है दोस्तों reading and writing were ignored. तो दोस्तों इस method में लिसनिंग और स्पीकिंग पर तो फोकस किया जाता है, पर रीडिंग और राइटिंग पर बिल्कुल भी फोकस नहीं किया जा सकता है। अगला पॉइंट है दोस्तों not good for higher classes because of language mix problem. दोस्तों इस method का प्रयोग हायर classes में यानी उच्च शिक्षण में नहीं किया जा सकता क्योंकि इसमें लैंग्वेज मिक्स प्रॉब्लम आ जाती है। आइए दोस्तों अब हम लोग डिस्कस करते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को। दोस्तों पहला क्वेश्चन है हु इन्वेंटेड bilingual method. तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा option number first professor C J Dodson. अगला क्वेश्चन है दोस्तों in which method is mother tongue used during the early stage to explain the meaning of new words, phrases, idioms, sentence, etc. तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा option number third bilingual method या approach. अगला क्वेश्चन है दोस्तों which method is midway between translation cum grammar method and direct method. तो दोस्तों इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा bilingual method. इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें ताकि दूसरे स्टूडेंट्स की भी हेल्प हो सके। और हाँ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Over and out.